मकर संकरांती से कई दिनों पहले जैपुर में हांडीपुरा के 150 साल पुराने पतंग बाजार में चहल पहल बढ़ गई है क्योंकि हड़ साल की तरह इस बार भी मकर संकरांती के दिन काईट फेस्टिवल का आयूजन हो रहा है मकर संकरांती के दिन गुलाबी नगरी का अस्मान रंग बिरंगे पतंगों से रंग जाता है हांडीपुरा के पतंग बाजार में दुकान चलाने वाले लोग कई पीडियों से यहां पतंग के वैवसाय से जुड़े हुए हैं यहां पर पतंग उत्तर प्रदेश के बरेली से आती हैं पिछले कुछ सालों में तरह तरह की पतंगे बाजार में आ गई हैं चेने लोग काफी पसंद कर रहे हैं यह पतंग बनाते हुए करीब 37 साल हो गए अब बचपरे में हम पतंग बड़ा शोग था उस ताइम पर पतंगों की दुमबनावादा कर उड़ा करते थे फोड़ू लगा कर पर हैं अब आजन भी आजन दिखाए सेतीसाल कि अगरी हो गए हुजी हिम्रादे में अमेयर को राजीन इंतीजी किसी को तहलुप नहीं है जो नेतागंड जीतकर के आते हैं या खिलाडी जीतकर के आते हैं तो अपने ऊपने फिल्मे चरकार जो अपुलर होते हैं, उनके अचार मनाते हूं आईभड़ा आता हूँ, और एक किसनफ्पुल बाजार में दिली पतंग वाले हैं, उनके पास आता हूँ तो यहां के बतंकों में क्या quality है जो और रूमेनी होती है? यहां पर मन्द चाही चीज मिल जाती है हर तरह कीचीज मिल जाती है और स्विछने चीज मिल जाती है रैंड भी सही होती है अच्छा इसलिए ते दूरी पर आके लिते हैं और अपड़ाय दसे और प्रयूआ कृतने साइस टnar निंद खणी कारिगरूआ को फुट हएए अच्छा और पर वह बना ले अच्छा और आप लोग थोख में पहले कितने की बेच्ट्राइस बातन है क्या अभी किया सा बिसन्स चल रहा है विजेद अच्छा है काफी अच्छा है लेकिन इसके अदर अभी क्या है माल के लग ज्यादा शोटेज है एक पतंग जो पिछले साल अपन के बाद चार्शू रुपी की सो पतंग आती थी वो इस बार शाड़े पांसो एच्छू अभी काम नहीं कर रहा है वह ठंड पड़ी हुए वह ज़्यादा बहुरा पाणा है वह जो महीने पेले लेका श्टोक ताम के बास बना हुआ बस वही अपन के पास बोशा है दो महीने माल नहारा बिल्ट है